Welcome back to another video. मेरा नाम है ओमकार और आज हम देखने वाले हैं Mahindra Supro profit mini truck का एच डी सीरीज़ वाला मॉडल, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं वाइट कलर में। और आज के इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं कि इस मिनी ट्रक के अंदर आपको जो क्या कुछ चीज़ें मिलती है, इसकी कीमत क्या होने वाली है। यहाँ पे जो आप जैसे कि साइड में देख सकते हैं ये मिनी ट्रक है और वो वाला जो मैक्सी ट्रक भी है, तो दोनों तीनों के अंदर आपको जो क्या कुछ डिफरेंस मिलेगा वो भी आज के इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे। बाकी तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए अभी जल्दी से जो है ट्रक देखते हैं। सो यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ये है अपना एच डी सीरीज़ वाला Supro profit truck mini truck. और ये कुछ आपको जो इसकी लुक्स मिलती है जो कि सेम है। ये वाला जो मैक्सी ट्रक है ये अपना मिनी ट्रक है नॉर्मल वाला, ये भी एक्स मॉडल है वैसे इसी ट्रक का। तो ये आपको जो ये बेस मॉडल मिलता है, एल एक्स मॉडल है ये इसी ट्रक का। अराउंड सेम है, थोड़े बहुत आपको जो चेंजेस मिलते हैं, जो कि व्हील साइज़ के अंदर एक आपको छोटा चेंज मिलता है और और भी मतलब छोटे मोटे चेंज हो गए तो वो आपको जो है आगे जाके मैं बताऊंगा। बाकी तो आप सबसे पहले तो इस गाड़ी के लुक्स देख लीजिए। आपको हेलोजन हेडलैम्प मिलते हैं, नीचे रिफ्लेक्टर्स भी दिए हैं। Supro प्रॉफिट ट्रक की यहाँ पे जो है बैजिंग दे रखी है। यहाँ पे एच डी सीरीज़ की आपको जो है महिंद्रा एच डी सीरीज़ यहाँ पे जो एक बैजिंग मिलती है। विंडोज़ इसकी काफ़ी बड़ी है, तो अगर आपको गाड़ी मतलब लॉन्ग टाइम तक चलानी है तो ये काफ़ी अच्छी ट्रक होने वाली है, मिनी ट्रक होने वाली है। पीछे के साइड में भी एक विंडो दी है जो कि आप पीछे का भी मतलब आराम से जो है देख पाओगे, काफ़ी बड़ी विंडो है वैसे वो। और लेंथ की अगर हम बात करें, लंबाई की अगर हम बात करें तो तीन पॉइंट नौ मीटर्स के आपको इसकी जो ये लेंथ मिलती है, जो कि आपको जो ये इसके अंदर भी सेम मिलती है। और जो मैक्सी ट्रक है उसके अंदर थोड़ी ज़्यादा है, उसके अंदर एक सौ सत्तर एम एम से लेंथ ज़्यादा है, तो payload कैपेसिटी भी ज़्यादा है, तो उसकी एक हज़ार पचास के जी की जो ये आपको payload कैपेसिटी मिलती है। ये जो ये मिनी ट्रक का जो ये we x model है, तो यहाँ पे आपको इसके अंदर जो ये नौ सौ के जी की जो payload कैपेसिटी मिलती है। और ये वाला हम जो देख रहे हैं एल एक्स मॉडल, जो कि आप यहाँ पे ब्रांडिंग मतलब इसका टैग भी देख सकते हैं एल एक्स का, तो इसके अंदर आपको जो आठ सौ के जी की जो है payload कैपेसिटी मिलती है। माइलेज इसका बाईस का है। ये भी एक nine zero nine C C के डीजल इंजन के साथ आती है, जो कि आपको छब्बीस बी एच पी की पावर देगी और अट्ठावन न्यूटन मीटर्स का आपको जो है टॉर्क देगी। तो टॉर्क वगैरह स्पेसिफिकेशन ठीक ठाक से है। और व्हील्स आप यहाँ पे देख सकते हैं बारह इंच के आपको यहाँ पे जो व्हील्स मिलते हैं। यहाँ पे आप लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन देख सकते हैं। इस मिनी ट्रक के अंदर जैसे कि लीफ स्प्रिंग सस्पेंशन आता है तो वो भी आप यहाँ पे जो देख पाओगे। पीछे के साइड में जो ये सात धड़ी पाटे दिए गए हैं और आगे के साइड में जो ये आठ धड़ी पाटे दिए गए हैं। यहाँ पे आप जैसे कि थिकनेस वगैरह भी देख सकते हैं इसकी। और चेसी भी आप एक बार यहाँ पे देखना, काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली आपको यहाँ पे जो ये मेड इन इंडिया वाली अपनी महिंद्रा की चेसी मिलती है। बहुत अच्छी बिल्ड क्वालिटी है इसकी। और इंजन भी आप वहाँ पे जो है देख पाओगे, ट्रांसमिशन वगैरह यहाँ से थोड़ा सा दिखता है। और एक साइड की यहाँ पे इसके अंदर जो बैटरी लगी है। साइड में अगर आप देखें तो यहाँ पे जो ये चार हुक दिए हैं इस तरह के, और पीछे तीन हुक दिए हैं। अगर आपको ये खोलना है तो आप यहाँ से इसको जो ये आराम से खोल पाओगे। तो ये भी एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। और ये नीचे जाके जो ये मतलब ना टकराए इसलिए यहाँ पे जो एक रबर का जो ये एक बुश भी दिया है। तो यहाँ पे अगर हम इसको इस तरह से करें तो ये बजेगा नहीं। यहाँ पे आपको जो ये रबर मिलता है। मुझे काफ़ी अच्छी चीज़ लगी एच डी सीरीज़ के बारे में। और दूसरे mini truck के अंदर भी आपको ये सेम चीज़ मिल जाती है, मैक्सी के अंदर भी आपको सेम चीज़ मिल जाती है। और ये लॉक आप कुछ इस तरह से जो है लगा सकते हैं। बाकी तो पीछे दो पार्किंग सेंसर भी है जो कि जो गवर्नमेंट के बी एस सिक्स नॉर्म है उस वजह से आपको जो ये इस गाड़ी के अंदर ट्रक के अंदर मिलता है। और ये स्पेस भी आप यहाँ पे देख सकते हैं, उसके और इसकी स्पेस थोड़ी मतलब सेम ही है पूरी, बस आपको जो payload कैपेसिटी के अंदर डिफरेंस मिलता है। इसके अंदर आठ सौ के जी तक आपको जो है ये सामान बिठा पाओगे। अगर आपका काम थोड़ा मतलब छोटा है, अगर आपको छोटे मतलब बड़ी साइज़ वाला और छोटे वज़न वाला, कम वज़न वाला आपको अगर सामान कहीं से ले जाना है तो आप इसको जो यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पे वैसे रबर भी दिया है तो इससे जो ये आपका सामान जो है नहीं फिसलेगा और ये भी आपको काफ़ी अच्छा जो है मिल जाता है। बाकी तो चलते हैं इस मिनी ट्रक के अंदर और ये है इस आ, मिनी ट्रक की चाबी। तो चाबी आपको ठीक ठाक से मिलती है, दो चाबी आपको मिलती है इसके साथ। और ये डोर हमने इसका लगा लिया। डोर का अगर आपको पैनल देखना है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपको एक नॉर्मल सा पैनल मिलता है, हैंडल आपको यहाँ पे मिलता है, विंडो आप यहाँ से जो ये कुछ इस तरह से बंद कर पाओगे। सो ये हो गई अपनी विंडो बंद, तो बाहर की आवाज़ भी कम आएगी। और यहाँ पे ये अपना डोर हैंडल। यहाँ पे नीचे आपको जो ये तीन पैडल्स मिलते हैं, एक्सेलरेटर, ब्रेक और अपना जो क्लच रहता है उसके लिए। और यहाँ पे फोर चार गियर आपको मिलते हैं, फोर स्पीड मैनुअल आपको यहाँ पे जो गियर बॉक्स मिलता है। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं, इसका ये थोड़ा सा अलग लगा मुझे, तो इसके अंदर की ये जो सीट है ना ये थोड़ी छोटी है, वो वाली जो we x model था उससे। यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे बीच में थोड़ी सी जगह दी गई है। और इसका इंजन यहाँ से नीचे से खुलता है, यहाँ से आपको जो ये कड़ियाँ मिलेगी, तो इस ये खोल के आप जो ये इसका इंजन भी खोल सकते हैं। अभी ये खुला भी है तो यहाँ से आप देखना इसका इंजन यहाँ से दिखता है। और रिपेयरिंग वगैरह के टाइम शायद से यहीं से रिपेयर होगा। और पीछे की ये विंडो अपनी और इंटीरियर। सो, एक बार मैं आपको इसको जो थोड़ा सा चालू भी करके दिखाता हूँ। मैनुअल स्टीयरिंग के साथ आती है वैसे ये। जो मैक्सी है उसी के अंदर आपको जो जो we x model आता है उसके अंदर आपको पावर स्टीयरिंग भी मिलता है मैक्सी का। एक बार ठीक से सुन लेना, मैक्सी का जो we x model आता है उसके अंदर आपको जो पावर स्टीयरिंग भी मिलता है। और जो उसका टॉप मॉडल है जेड एक्स मॉडल मैक्सी के अंदर का, उसके अंदर आपको जो ए सी भी जो है लेते आएगा, तो उसकी कीमत थोड़ी ज़्यादा होगी, सात लाख से ज़्यादा उसकी एक शोरूम कीमत होगी, आठ नौ लाख तक वो गाड़ी जाएगी। और ये जो गाड़ी है ये काफ़ी अच्छी कीमत पे आती है, काफ़ी एक बजट कीमत पे आती है। अगर आपका बजट थोड़ा कम है ना तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छी होने वाली है। तो यहाँ पे एक बार मैं आपको इसको जो स्टार्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं ये इसका आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलता है। एक सौ बीस की इसके अंदर टॉप स्पीड दिखाई गई, शायद से सत्तर तक ही जाती है ये गाड़ी। और फ्यूल का मीटर आपको यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे आपको जो ये थोड़ा टाइम वगैरह भी दिखेगा और जो पार्किंग सेंसर है ना उसकी भी जानकारी आपको शायद से यहीं पे आ जाएगी। तो ये आपको कुछ चीज़ें मिलती है। यहाँ पे हज़ार लाइट का बटन दिया है। और अगर आप यहाँ पे इसका ग्लो बॉक्स देखें ना तो इसके अंदर भी आप सामान रख सकते हैं और इसको आप लॉक भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है, अगर आपको कुछ आ, मतलब महंगी चीज़ रखनी है तो इसके अंदर आप रख सकते हैं। यहाँ पे आपको जो ये कोई भी जो ये ट्वेल्व वोल्ट का जो ये मतलब चार्जर का पॉइंट नहीं मिलेगा, जो कि आपको जो है we x model के अंदर मिलता है। तो ये एक आपको अगेन डिफरेंस मिलता है, एक सीट का डिफरेंस हो गया।
और एक ये पोर्ट का एक डिफरेंस हो गया और एक व्हील का डिफरेंस हो गया। तो ये सारी चीज़ों की वजह से बीस बीस तीस हज़ार का एक फ़र्क पड़ता है दोनों ट्रक के अंदर। सो व्हील इसके अंदर थोड़े छोटे हैं। और कीमत का अगर मैं फ़र्क बोलूँ ना तो इसकी जो कीमत है वो एक शोरूम कीमत है five lakhs eighty three thousand rupees. और अगर हम ऑन रोड कीमत की बात करें ना तो साढ़े छः लाख के आसपास से मिनी ट्रक जो है निकल जाएगी। बाकी तो ये वाली जो है उसी का we x model है, जो एच डी सीरीज़ थी उसका ऊपर वाला ये मॉडल है और इसकी जो कीमत है ये है छः लाख छः हज़ार रुपये। तो ये आपको प्राइस का एक डिफरेंस मिलता है। इस दोनों दोनों ही ट्रक के अंदर जो है मैनुअल स्टीयरिंग मिलता है, बट आपको जो ये सीट्स थोड़ी अलग मिलती है जो कि आप यहाँ पे देख पाओगे। इसकी सीट थोड़ी ये बड़ी है और व्हील इसके थोड़े से बड़े हैं, तेरह इंच के इसके अंदर व्हील दिए हैं। एक यहाँ पे जो ये बारह वोल्ट का जो यहाँ पे एक चार्जिंग का पॉइंट भी दिया है, तो यहाँ से आप जो है अपना फ़ोन वगैरह जो ये चार्ज कर पाओगे। तो ये आपको थोड़ा बहुत जो इसके अंदर डिफरेंस मिलता है, बाकी तो ऐसा कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो डेफिनेटली अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप अपना एच डी सीरीज़ वाला जो ये ट्रक ले सकते हैं। आज के इस वीडियो के लिए इतना ही था। अगर आपको कुछ और भी क्वेश्चंस होगी तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर आपको आज का ये वाला वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because मैं आपके लिए ऐसे अमेजिंग कार्स के और ट्रक्स के वीडियो जो लाता रहता हूँ। और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वाली इसी अमेजिंग वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।